हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। तो आज हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव करने वाले हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव जो होता है हॉट क्वेश्चन एक तरह से होता है, आपको मालूम होगा। तो आज पहला क्वेश्चन कर लेते हैं जो ट्रिग्नोमेट्री का दिया हुआ है। क्या दिया भाई आपको, tan theta one upon tan theta equal to two दिया है। तो फाइंड करना है वैल्यू, ये वैल्यू आपको फाइंड करना है, tan square plus one upon tan square theta. तो देखो वहाँ पे स्क्वायर आया है, तो सबसे पहले मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि टेन जो है अपने पास जो दिया है tan theta one upon tan theta ये दिया हुआ है, ठीक है, टू दिया। तो इसको आप क्या कर लो, स्क्वायर कर लो। देखो वहाँ पे स्क्वायर है ना, तो हमको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, स्क्वायर करना पड़ेगा। तो बच्चों यहाँ पे स्क्वायर कर लिया, टेकिंग स्क्वायर आपने लिखा, टेकिंग स्क्वायर। आप जैसे स्क्वायर लोगे तो ब्रैकेट का क्या लगेगा, पावर लग जाएगा, ठीक है। तो ब्रैकेट के बाहर पावर लग जाएगा, यहाँ पे पावर लगा दो और इसका भी स्क्वायर टू हो जाएगा। अब ये फॉर्मूला बन गया। कौन सा फॉर्मूला बन गया आपको मालूम है ना, क्या फॉर्मूला होता है, A plus B whole square किसके इक्वल होता है, A square two A B plus B square, इसके इक्वल होता है, ठीक है ना, ये फॉर्मूला है। तो ए स्क्वायर मतलब इसको आप ए मान लो, इसको आपने ए मान लिया, इसको आपने बी मान लिया, ठीक है, ये पूरा सेक्शन इसको बी मान लिया आपने। तो कैसे करोगे, पहले ए का स्क्वायर करना है, तो ए का स्क्वायर मतलब टेन का स्क्वायर प्लस फिर क्या लिखना है, टू ए बी लिखना है। तो लिखोगे टू ए कितना हमारे पास, टेन थीटा, बी कितना हमारे पास, one upon tan theta plus फिर बी का स्क्वायर है ना, वहां पे क्या दिया है, बी का स्क्वायर, तो यहाँ क्या लिखोगे, बी मतलब वन अपॉन टेन थीटा का स्क्वायर इक्वल टू टू का स्क्वायर कितना आ गया, फोर आ गया। इतना लिख लिया, इतना समझ में आया। टेन स्क्वायर, ये देखो ये ऊपर नीचे दोनों कैंसिल हो जाएगा, तो मैं दोनों को कट कर देता हूँ, ये दोनों कट गया, तो आपका क्या आ गया, यहाँ पे आ गया टू, ठीक है, और ये one upon tan square theta, bracket अपन करोगे तो पावर इधर आ जाएगा, ठीक है, यहाँ पे आ गया फोर। इतना समझ में आया कैसे करना है। क्या बचा है, टेन और वन अपॉन टेन ये लाना है, आपको दिख रहा होगा यहाँ पे ये टेन है और ये वन अपॉन टेन, इसकी ज़रूरत नहीं है तो इसको इधर शिफ्ट कर दो। तो बस वही करना अपने को, इसको साथ में रखो, tan square theta plus one upon tan square theta four, अब फोर टू उधर जाएगा तो टू आ जाएगा। तो फाइनल हमारा आंसर जो बनेगा यहाँ पे हम लोग लिखेंगे tan square theta plus one upon tan square theta equal to four में से टू जाएगा तो टू आएगा, टू आ गया, यही हमारा आंसर है, ठीक है। Tan square theta plus one upon tan square theta, ये फाइंड करना था, हमने फाइंड कर लिया, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, उसको देखेंगे कैसे करना है।
यहाँ पे दिया है कि in the given figure A B is the diameter of the circle. A B क्या है, डायमीटर है, विद सेंटर पी, सेंटर क्या है, पी है यहाँ पे centre. C is the any point on the circle, C कोई पॉइंट है सर्कल के ऊपर, वहाँ पे दिया साइड में। सी परपेंडिकुलर है ए बी के ऊपर, सी ई जो है ए बी के ऊपर परपेंडिकुलर है। प्रूफ करना है C is a geometric mean. क्या प्रूफ करना है, सी ई क्या है, ज्योमेट्रिक मीन ऑफ ए ई और ई बी का। ए ई और ई बी का ज्योमेट्रिक मीन होने का मतलब, ज्योमेट्रिक मीन होने का मतलब सी ई का स्क्वायर करोगे तो ए ई और ए ई और ई बी के इक्वल होगा। ज्योमेट्रिक मीन का यही मतलब है, ठीक है। यानी कि सी ई का स्क्वायर करोगे तो ए ई और ई बी के मल्टीप्लाई के बराबर होगा, उसी को बोलते हैं geometric mean. Write the proof with the help of following step. Following step से हमको प्रूफ करना है, यानी कि जो आंसर है ये देना है और आपको मार्क्स मिल जाएगा। तो सबसे पहला point, draw ray C E. C E draw करने का है और वो सर्कल को पॉइंट डी पे इंटरसेक्ट करे। तो सी ई यानी ये सी है, ई यहाँ तक ड्रॉ कर लो और यहाँ पे नाम आपने दे दिया, डी दे दिया, है ना। और यहाँ पर रे बोला है ना, क्या बोला है कि ड्रॉ करना है रे, रे बोला है तो इसको आगे करके इस तरह से एरो हेड बना दो, ठीक है, बन गया। अब उसके बाद क्या है, पहला काम हमने कर लिया, ठीक है ना। फिगर आपको बनाना पड़ेगा एग्जाम में। फिगर क्यों बनाना पड़ेगा, क्योंकि ये ड्रॉ करने बोला तो फिगर आपको बनाना पड़ेगा। फिर आगे क्या बोला है, शो that करना है सी ई और ई डी क्या है, इक्वल है। सी ई और ई डी, देखो सी ई यहाँ से लेकर यहाँ तक सी ई है और ई डी यहाँ तक है, दोनों क्या इक्वल है। तो कैसे प्रूव करोगे, आपको लिखना पड़ेगा परपेंडिकुलर ड्रॉन, है ना, from the centre of the circle. देखो ये परपेंडिकुलर जो है पी है परपेंडिकुलर, तो लिखेंगे perpendicular, perpendicular drawn from centre of circle, centre of the circle bisect, bisect chord, ठीक है। सेंटर ऑफ द सर्कल से जो परपेंडिकुलर ड्रॉ किया जाता है कॉर्ड के ऊपर, वो कॉर्ड को क्या करता है, बाइसेक्ट करता है, यानी कि टू इक्वल पार्ट में डिवाइड करता है। ये आपका नाइन्थ में थ्योरम था। तो हम लोग डायरेक्ट बोल सकते हैं कि हमारा जो होगा, जो बोला है क्या बोला है, सी ई और ई डी इक्वल होगा, सी ई और ई डी इक्वल होगा, ठीक है। इस थ्योरम के बेस पे हमने डायरेक्ट बता दिया कि हमारा सी ई और ई डी इक्वल होगा, दो पार्ट में डिवाइड करता मतलब जितना सी ई होगा उतना ई डी होगा। क्लियर हो गया। बी वाला कंप्लीट हो गया, यहाँ पे बी बता दिए। ए वाला जो था हमारा, ए वाला क्वेश्चन में ड्रॉ करना था, हमने ड्रॉ कर दिया, बी हो गया। अब सी पे आ जाते, सी क्या दिया, क्वेश्चन नंबर सी दिया, write the using, uh, resulting using the theorem of intersection of chord. Theorem of intersection of chords का इस्तेमाल करके हम लोग को क्या लिखना है, उसका रिजल्ट लिखना है। तो देखो यहाँ पे theorem of intersection of chord, दो कॉर्ड जहाँ पे इंटरसेक्ट कर रहा है तो इंटरनल डिवीजन कॉर्ड्स का है ना थ्योरम, तो इंटरनल डिवीजन ऑफ कॉर्ड जो क्या होता है, जब दो जगह कट करता है तो कैसे बनेगा यार, इसका रिजल्ट क्या आएगा, ए ई अपॉन ई बी आएगा। यहाँ पे क्या आएगा, ए ई अपॉन ई बी, ठीक है, ए ई अपॉन ई और C E upon C E D आएगा, सी ई ई डी आएगा। समझ में आया? A E multiply E B, A E multiply E B और सी ई मल्टीप्लाई ई डी, ये इसका रिजल्ट है ना। इंटरनल कॉर्ड का जो है, इंटरनल डिवीजन ऑफ कॉर्ड जो थ्योरम है, जो प्रॉपर्टी, उसके बेस पे ये मिला अपने को। डी बोला है using C E E D complete the proof. अब अगर आपने ये बता दिया, इसका यूज करते हुए हम लोग को क्या करना है, प्रूफ करना है। हम लोग क्या करना है, प्रूफ करना है। क्या प्रूफ करना है, ये प्रूफ करना है। C is the geometric mean of A E और ई बी। सी क्या है, ज्योमेट्रिक मीन है किसका, ई, ए ई और ई बी का, यानी कि ये पार्ट सॉल्व करके ये लाना है, ठीक है। तो कैसे करोगे, इसका इस्तेमाल करना अपने को, तो वापस इसको लिखना पड़ेगा आपको। सबसे पहले डी प्रूफ करना है, तो इसको वापस से लिखो, वाइट कलर से लेता हूँ। ये लिखोगे आप ए ई, ई बी, सी ई और ई डी। अब मुझे बताओ सी ई ई डी के इक्वल होता है, तो सी ई के जगह पर हम लोग क्या लिख सकते हैं, ई डी लिख सकते हैं, ठीक है ना। सी ई के जगह हम लोग क्या लिख सकते हैं, ये देखो ई डी लिख सकते हैं ना, यानी ई डी के जगह पे सी ई लिख सकते हो। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा A E multiply A E multiply E B C E multiply E D की जगह हमने क्या लिख दिया, इसकी जगह सी ई लिख दिया, सी हो गया। अब सी दो बार है तो सी का स्क्वायर हो जाएगा, तो लिखोगे C E square equal to हो जाएगा ए ई ई बी। ये आपको प्रूफ करना था, ठीक है ना। C square equal to A E multiply E B, ठीक है। इसके बाद लिख सकते हो therefore C is the geometric mean of A E and E B. तो उसके बाद पूरा सेंटेंस लिखोगे, क्या सेंटेंस लिखना है आपको, ये पूरा लिखना है देयरफॉर करके, therefore C is a geometric mean of A E and E B, ठीक है। ये करने के बाद आपको क्या लिखना है, पूरा का पूरा सेंटेंस दोबारा लिखना है। क्लियर, समझ में आ गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, मैथ्स फर्स्ट के अंदर पेपर थर्ड जो है उसको सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे।